दोस्तों स्वागत है आप सभी का TechnicalGuideKV पर। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ryzen 3 1200 के बारे में, जो कि मैं खुद पर्सनली यूज़ भी कर रहा हूँ। और क्या ryzen 3 1200 2020 में लेना, अगर आप लेना चाहते हो यूज्ड मार्केट से, तो अगर आप लेने के लिए सोच रहे हो तो क्या लेना सही रहेगा, कैसा परफॉर्म करता है 2020 में, क्योंकि मैं पर्सनली यूज़ कर रहा हूँ तो इसलिए मैं आपको इसके बारे में कुछ ज़्यादा अच्छे तरीके से बता पाऊँगा। और मैंने इसमें रैम टेस्ट भी कर रखा है इस ryzen 3 1200 के साथ में डिफरेंट स्पीड्स पे, तो उसके बारे में भी हम यहाँ पे बात करने वाले हैं। तो दोस्तों अगर आपको लेना है ryzen 3 1200 तो उसके बारे में थोड़ा बात करता हूँ, मैं आपको बताता हूँ इसकी स्पेसिफिकेशन क्या है और कितने प्राइसिंग में आपको मिल जाएगा और साथ में ये आपको कैसा परफॉर्मेंस प्रोवाइड करवा देगा। तो दोस्तों ryzen 3 1200 की अगर हम बात करें तो ये मैंने खुद, अगर मैं पर्सनली अपने बारे में बताऊँ कि मैंने कितने प्राइस पे लिया था, तो मैंने इसको यूज्ड मार्केट से, मतलब ओ एल एक्स से लिया था, नियर बाय मिल गया था। और ये मुझे ryzen 3 1200 जो था ये मुझे विद बॉक्स मिला, विद स्टॉक कूलर मिला और विद बिल मिला सिर्फ दो हज़ार रुपये में। तो दो हज़ार रुपये में मुझे काफ़ी अच्छी डील मिल गई थी नियर बाय में, तो मैंने इसको पिकअप कर लिया और फिर मैंने कुछ महीनों बाद पीसी बिल्ड किया इसके साथ में। तो आपको अगर ये 3500 तक मिलता है तो क्या लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। और इसके स्पेसिफिकेशन की बात करें तो ये आता है चार कोर चार थ्रेड के साथ में, टेन एम बी की कैश है और जो इसकी single I mean single multi core, मेरे में तो मल्टी कोर बूस्ट भी 3.4 तक जाता है, लेकिन वैसे इसकी जो बूस्टिंग है वो 3.4 टू 3.5 गीगाहर्ट्ज़ तक है। और जो इसकी बेस है जो नॉर्मली रहने वाली वो है 3.1 गीगाहर्ट्ज़ की। और मैंने इसको पेयर कर रखा है B five B four fifty के साथ में, जो कि एम एस आई की तरफ से आता है। एम एस आई का B four fifty M Pro M two Max, उसकी मैंने अनबॉक्सिंग और Review वीडियो भी बना रखा है, वो आपको यहाँ पे आई बटन में मिल जाएगी, तो अगर देखना हो तो वो भी देख सकते हो। तो दोस्तों सबसे पहले तो ryzen 3 1200 मैं लिया था, यूज़ दो हज़ार रुपये में मिल गया था। तो 2020 में कैसे परफॉर्म करता है, तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि मैंने ये जो ryzen 3 1200 है इसी को मैं यूज़ करते आ रहा हूँ अब तक अपने पीसी में और इसी को यूज़ करने वाला हूँ। तो मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने डिफरेंट रैम स्पीड्स को कंपेयर किया था, ryzen 3 1200 में कैसा परफॉर्म करते हैं डिफरेंट स्पीड्स पे। तो जो पहली स्पीड थी वो थी 2400, दूसरी थी 3000 पे और थर्ड स्पीड थी यहाँ पे 3200 मेगाहर्ट्ज़ में। तो इन तीनों ही क्लॉक रेट्स पे मैंने सिनेबेंच के आर ट्वेंटी लेटेस्ट वर्जन को टेस्ट किया है, कितने पॉइंट्स आते हैं वगैरह वगैरह, तो आपको सब डिटेल उस वीडियो में मिल जाएगी। और उस वीडियो में मैंने ryzen 3 1200 के साथ में मैं G T X ten fifty T I use कर रहा हूँ डुअल फैन वाला, तो मैंने उसमें जी टी ए फाइव का भी टेस्ट कर रखा है। तो अगर आपको टेन फिफ्टी टी आई के साथ क्या परफॉर्मेंस मिल जाती है उसका आइडिया चाहिए और कितने स्पीड्स पे, क्योंकि मैंने जो जी टी ए फाइव का टेस्ट है वो तो टेन फिफ्टी टी आई पे किया ही था, लेकिन डिफरेंट रैम स्पीड्स पे भी की थी, यानी ट्वेंटी फोर हंड्रेड, थ्री थाउजेंड और थर्टी टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ में मैंने जो जी टी ए फाइव है उसको मैंने टेस्ट किया था। प्लस नॉर्मल सिनेबेंच आर ट्वेंटी वाले टेस्ट भी मैंने किए थे ryzen 3 1200 को यूज़ करके ही, क्योंकि मैं खुद ही वही यूज़ कर रहा हूँ। तो अगर आपको वो सब जानना है तो उसके लिए मैंने सेपरेट वीडियो बनाई है। इस वीडियो को लंबा करने का कोई मतलब नहीं है, उस वीडियो के डिटेल्स को इसमें लाना, तो बेहतर यही रहेगा कि आप उस वीडियो को देख लो बेंचमार्क्स के लिए, क्योंकि वो पूरी बेंचमार्क वीडियो में वॉइस ओवर नहीं है, मेरा बेंचमार्क्स है, थोड़ा सा इंट्रो आउट्रो हो सकता है, अभी याद नहीं, लेकिन आपको वो जो वीडियो है वो यहाँ पे आई बटन में मिल जाएगी और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं उस वीडियो का लिंक दे रहा हूँ। 2400 वर्सेस 3000 वर्सेस 3200 मेगाहर्ट्ज़ करके कुछ टाइटल है, अगर आपको लिंक नहीं मिल रहा तो आप चैनल पे भी वीडियो सेक्शन में उसको ढूंढ सकते हो। तो दोस्तों अब हम इसकी मेन परफॉर्मेंस की बात करें तो सबसे पहले हम बात करते हैं Ryzen 3 1200 normal day to day task में कैसा परफॉर्म करता है, फिर गेमिंग की बात करेंगे, फिर एडिटिंग की बात करेंगे। तो जो normal day to day task है उसमें काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है, मुझे कोई लैग्स देखने को नहीं मिलता। साथ ही में मैं बी फोर फिफ्टी के साथ में यूज़ कर रहा हूँ, ओवरक्लॉक नहीं किया है और ये फुल लोड में जाता है 3.4 टू 3.5 गीगाहर्ट्ज़ मेरा हमेशा चला जाता है ऑल कोर में। और अगर इसके पावर कंजम्पशन की बात करें तो इसकी जो टीडीपी है एकदम मैक्सिमम टीडीपी वो तो 65 वाट्स की है, लेकिन जो 3.5 गीगाहर्ट्ज़ पे स्टॉक में कोई ओवरक्लॉकिंग नहीं की है उसमें ये कंज्यूम करता है 45 वॉट का power full load all core 3.4 to 3.5 gigahertz में ऑल कोर में 45 वाट ये पैकेज में से निकाल लेता है। और डे टू डे टास्क जैसे मैं, मैंने बताया कोई लैग नहीं होता, कोई स्टटरिंग नहीं आती, normal day to day activity में विंडोज़ चलाने में कोई इश्यूज़ यहाँ पे नहीं है। और अब थोड़ी गेमिंग की बात करें तो मैं 1050 Ti use कर रहा हूँ और जैसा कि मैंने बोला वो वीडियो जो यहाँ पे आई बटन में है और डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है उसमें जी टी ए फाइव का टेस्ट है। और भी मैं आपको बेंचमार्क्स लाने वाला हूँ 1050 Ti के 2020 में, तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, भूलना मत, ताकि आपको बेंचमार्क्स का भी वीडियो देखने को मिल जाए। तो गेमिंग की बात करें तो गेमिंग में भी कोई इश्यूज़ नहीं है, सी एस गो खेलता हूँ और जी टी ए फाइव भी खेलता हूँ, कोई यहाँ पे इश्यूज़ नहीं आते, कोई स्टटरिंग लैग नहीं आता। और मैं सिंगल चैनल रैम यूज़ कर रहा हूँ, डुअल पे अपग्रेड करूँगा, अभी कोई मुझे अपग्रेड करने का कोई वैसा लग नहीं रहा क्योंकि मुझे परफॉर्मेंस एकदम इनफ मिल रही है। जब तक बॉटलनेक कुछ देखने को नहीं मिलता तब तक मैं अपग्रेड नहीं करूँगा। और मेरे हिसाब से जो परफॉर्मेंस अभी मुझे मिल रही है वो मोर देन इनफ है एट जी बी रैम में, जो कि थर्टी टू हंड्रेड पे क्लॉक्ड है। और मैं जी स्किल का रिपजॉस यूज़ कर रहा हूँ थर्टी सिक्स हंड्रेड वाली, तो अगर आपको उसका अनबॉक्सिंग और रिव्यू देखना है तो वो भी आपको आई बटन में मिल जाएगा। तो काफ़ी अच्छा है गेमिंग के लिए भी आप इसको ले सकते हो। और एडिटिंग की बात करें तो मैं जो ये वीडियो जो मैं शूट करता हूँ टेन एटी पी पे, उसको मैं एडिट करता हूँ इसी टेन फिफ्टी टी आई और ryzen 3 1200 का कॉम्बिनेशन। यही मेरे स्पेक्स है ryzen 3 1200 Ten fifty T I eight G B की रैम है और यही मेरे स्पेसिफिकेशन भी है। और ऐसा नहीं कि डिफरेंट टेस्ट बेंच था, यही मेरे स्पेसिफिकेशन है, यही पीसी में यूज़ करता हूँ। तो एडिटिंग के लिए भी काफ़ी अच्छा है। टेन एटी पी बहुत कमाल की हो जाती है, स्मूथ, कोई लैग कोई स्टटरिंग कुछ देखने को नहीं मिलता। कलरिंग भी आप कर सकते हो, करना रह, रहेगा अगर आपको, तो काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे कोई इश्यूज़ तो देखने को नहीं मिलते हैं, मुझे अब तक कोई इश्यूज़ नहीं मिले और काफ़ी अभी तक तो मुझे ओवरक्लॉकिंग की नीड नहीं पड़ी। और जब करना होगा तो मैं उसकी भी गाइड ला दूंगा, ओवरक्लॉकिंग एकदम ऑप्टिमाइज्ड वाली। अभी तो फ़िलहाल थ्री पॉइंट फाइव गीगाहर्ट्ज़ भी देखा जाए ना ट्वेंटी ट्वेंटी में इनफ है। तो ट्वेंटी ट्वेंटी में ये कैसा काम करता है वो तो मैंने आपको थोड़ा सा इसके बारे में बता दिया। अब थोड़ी प्राइसिंग की बात कर लेते हैं, क्योंकि मैंने इसको लिया था, यूज्ड लिया था दो हज़ार रुपये में। तो आपको अगर दो हज़ार में मिल जाता है तो बहुत बढ़िया, और अगर आपको ये थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ का भी मिल जाता है ना तो भी आप इसको ले सकते हो। और वारंटी में है तो बिल्कुल जो बायर, जो सेलर है वो यहाँ पे थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ भी मांग सकता है उसके, क्योंकि अगर कुछ भी इश्यूज़ आ जाता है तो आर एम ए में जो फ़ायदा है वो आपको ही मिलने वाला है, क्योंकि जो थ्री ट्वेल्व हंड्रेड है वो डिसकंटिन्यू हो चुका है, तो आपको लेटेस्ट सी पी यू ही मिलेगा एकदम नया वाला आर एम ए में। तो आर एम ए भी काफ़ी अच्छी चीज़ है, उसके ऊपर भी मैंने वीडियो बनाई है, उसका भी आपको आई बटन में लिंक मिल जाएगा। तो अगर आपको नहीं पता कि आर एम ए क्या होता है तो आप उसको देख सकते हो। तो Ryzen 3 1200 2020 में काफ़ी अच्छा है, मैं खुद यूज़ कर रहा हूँ और 2000 में मिल गया था, इसलिए मैंने इसको एकदम नेक्स्ट डे जाके ही ले लिया था बिना कुछ सोचे समझे, क्योंकि ऐसी डील पहली बात तो बार बार आती नहीं है। और अगर आपको नियर बाय एरिया में मिल जाए, अगर विदाउट स्टॉक कूलर भी मिल जाए ना, तो भी आप इसको 3000 में ले सकते हो, ये इतना वर्थ करता है। क्योंकि अगर आप नॉर्मल मार्केट में जाओगे तो आपको थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ में मिलेगा एक आई थ्री का थर्ड जनरेशन, और वो भी काफ़ी बहुत पुराना है और काफ़ी अभी के मामले के हिसाब से तो एफिशिएंट नहीं है आई थ्री का थर्ड जनरेशन। तो RYZEN 3 1200 काफ़ी अच्छा है। Three thousand rupees, thirty five hundred rupees तक का भी अगर आपको लोकली मिल जाता है तो आप बिल्कुल उसको लेके ए थ्री ट्वेंटी लगा लो, बी फोर फिफ्टी लगा लो। अगर आप बी फोर फिफ्टी लगाते हो ना मेरी तरह, तो आपको सब मतलब आपके पास फर्स्ट जनरेशन तो आप यूज़ करोगे, साथ ही में सेकेंड जनरेशन का भी आपको मिल जाएगा सपोर्ट, थर्ड जेन भी है, फिर फाइव थाउजेंड सीरीज़ भी आपको बी फोर फिफ्टी में सपोर्ट मिलेगा। तो आपके पास बहुत मतलब बहुत ही लाइनें अपग्रेड करने के लिए। तो अगर आप सोच रहे हो कि अगर आपको RYZEN 3 1200 लेना है और ट्वेंटी ट्वेंटी में कैसे परफॉर्म करता है, तो बिल्कुल बहुत ही अच्छा परफॉर्म करता है और आप इसको आंख बंद करके अभी भी ट्वेंटी ट्वेंटी में ले सकते हो। और ten sixty three G B variant या सिक्स जी बी तक ईजिली पेयर कर सकते हो। और अगर लेटेस्ट एडिशन में बात करें तो आप सिक्सटीन फिफ्टी सुपर तक इसको ईजिली पेयर कर सकते हो। सिक्सटीन फिफ्टी सुपर भी काफ़ी अच्छा परफॉर्म करेगा। सिक्सटीन सिक्सटी सुपर यहाँ पे बॉटलनेक हो जाएगा, लेकिन सिक्सटीन फिफ्टी सुपर काफ़ी अच्छा रहेगा और बॉटलनेक होना भी रहेगा तो बहुत ही मिनिमल, मिनिमम रहेगा। तो आप उसको फ्यूचर जनरेशन में अपग्रेड करके सीपीयू को वो कम कर सकते हो, लेकिन 1650 सुपर बेस्ट ऑप्शन रहेगा ryzen 3 1200 के साथ में अगर आपको एक नया ग्राफिक कार्ड लेना है तो। 1050 Ti और 1063 GB वाला यहाँ पे काफ़ी अच्छा परफॉर्म करने वाला है। तो अगर आप सोच रहे हो तो बिल्कुल इसको ले लो, डील बस सही प्राइस में लेना चाहिए और विदाउट बॉक्स भी चलेगा। अगर आपको 2500 या 2000 के अराउंड मिल जाए without box, without cooler, without bill, बस चेक करके लेना कि काम कर रहा है या नहीं। और बस आज की इस वीडियो में इतना ही था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, मन में अगर कुछ भी डाउट रह गया है तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो। और अगर आपको ऐसे इंटरेस्टिंग टेक रिलेटेड वीडियोस देखनी है, पीसी रिलेटेड वीडियोस देखनी है तो चैनल को भी कर लेना सब्सक्राइब। और आज के इस वीडियो में इतना ही, और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत थैंक यू.